हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम फिरोज है। दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाला हूं Tazret gel का और आज हम जानेंगे पूरे डिटेल में इस Tazret gel के बारे में। दोस्तों ये जो Tazret gel है बहुत ही फेमस है और आपको आपके नज़दीकी मेडिकल पे ज़रूर मिल जाएगा और इसको ग्लेन मार्क ग्लेन मार्क नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही बड़ी और फेमस कंपनी है। दोस्तों हम जानेंगे इस वीडियो में कि इसका यूज कैसे करना है और इसको किन किन बीमारियों में लगाया जाता है, इसको कितनी मात्रा में लगाना चाहिए, किन लोगों को नहीं लगाना चाहिए, पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर बात करें Tazret क्रीम के कंपोजिशन के बारे में तो इसमें सिंगल ड्रग डाला गया है जो है tazarotene. दोस्तों जो tazarotene है वो दो स्ट्रेंथ में आता है, एक 0.05% पे है और जो दूसरा है 0.1%। तो आपके बीमारी के सीवियरिटी के हिसाब से ये दोनों स्ट्रेंथ डॉक्टर यूज करते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके यूज के बारे में तो देखिए जो इसका यूज है वो आपको एक्ने में यूज होता है, एक्ने में यूज होता है और एक्ने की वजह से गड्ढे जो हो जाते हैं, गड्ढे पड़ जाते हैं, उस गड्ढे को दूर करने में यूज किया जाता है। ओपन पोर्स जो होते हैं, ओपन पोर्स, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। रिंकल पड़ने लगते हैं जिसको बोलते हैं झुर्रियाँ पड़ रही हैं, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। उसके अलावा सोरासिस नामक एक फंगल इन्फेक्शन है, जो बीमारी है सोरासिस, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। तो ये थे इसके यूज और इसका बहुत ही अच्छा ओपन पोर में रिजल्ट है। एक्ने के जो गड्ढे पड़ जाते हैं, एक्ने तो ठीक हो जाता है लेकिन गड्ढे पर दाग पड़ जाते हैं, उसमें भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। तो ये जो मॉलिक्यूल है बहुत ही ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है एक्ने स्कार के लिए और ओपन पोर के लिए। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो देखिए इसको टॉपिकली लगाना है आपको अपने चेहरे पे, खाना तो है नहीं तो ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कुछ लोगों को इसके, जिनको tazarotene से एलर्जी होती है, उसको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, जैसे लाल हो जाएगा, खुजली बहुत ज़्यादा होगी वहाँ पे जहाँ पे आप लगाओगे, और इन्फ्लामेशन सूजन आ जाएगा और बहुत ज़्यादा जलन महसूस होगा। ये सब साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं। और कुछ लोगों को कि वहाँ की जो स्किन है पतली हो जाएगी और स्किन छोड़ने भी लगेगी। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, लेकिन बहुत कम लोगों के बारे में, बहुत कम लोगों को। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसका लगाना कैसा है। तो देखिए इसको आप दिन में एक बार लगाएं और सबसे बेहतर टाइम है आप रात को जब सोते टाइम लगाएं, और दिन में लगा के आप धूप में ना जाएं तो और बेहतर है, इसको रात के टाइम पे ही लगाएं। लगाना कैसा है, आपको अपना चेहरा धो लेना है, आपका जो डेली फेस वॉश है उससे आप आपका, आपका चेहरा धो लेना है। धोने के बाद अच्छे से उसको सुखा लेना है। सुखाने के बाद आपको जहाँ जहाँ हुआ है उंगली पे लेके वहाँ वहाँ पे आपको लगा के थोड़ा सा मसाज करके फिर छोड़ देना है। फिर सुबह उठ के आपको अपना चेहरा धो लेना है और फिर उसके बाद आपको ऐसा रेगुलर करना है। और अगर इसकी ड्यूरेशन की बात करूं तो आपको दो से तीन महीना करोगे तो आपका जो भी फेस से रिलेटेड प्रॉब्लम है सब दूर हो जाएगा। दोस्तों इसको लगाने के बाद आपकी स्किन ड्राई होगी तो आप अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज कीजिए। आ, कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आपको पसंद है आप कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज कर सकते हैं ताकि आपका जो चेहरा रहे मॉइस्चर रहे। दोस्तों अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो ये आपको 20 ग्राम की मिलेगी, जिसकी प्राइस तीन सौ तीस रुपया है, थ्री थर्टी रुपीज़ है। और टाइम के हिसाब से प्राइस बढ़ती घटती रहती है। खैर अभी फ़िलहाल थ्री थर्टी रुपीज़ है ट्वेंटी ग्राम का। दोस्तों इसको प्रेग्नेंट लेडी को नहीं लेना है, नहीं लगाना है और इसको जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर है अपने बच्चों को दूध पिलाती है उनको भी नहीं लगाना है। वैसे यह प्योर प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, अपने से ना लें। अगर आपको ये मेडिसिन लेना है तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी Tazret क्रीम की। आई होप मैं आपको समझा पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में।